अंतरिक्ष में भारत का कर्द तेजी से बढ़ रहा है। इसी के चलते भारत अपना स्पेस स्टेशन लॉंच करने की योजना बना रहा है। इसके लिए अलग से एक दशमलग चार तीन अरब डॉलर का बजट रखा है। इस मिशन के तीन अंतरिक्ष यात्रियों को सात दिनों के लिए अंतरिक्ष में भीजा जाएगा। समझा जाता है कि इस मिशन की लॉंचिंग दिसंबर 2020 ते ही शुरू हो जाएगी। अंतरिक्ष में भेजे जाने वाले क्रू मेंबर्स का फाइनल सेलेक्षन इस्टरो करेगा और फिर वायू से ना इन्हें प्रसिक्षित करेगी। इस्टरो ने बुद्धवार को अपनी महत्वा कांशी परियोजना चंद्रयान 2 के प्रक्षेपन की जानकारी दी थी। इस्टरो के मुताबिक चंद्रयान 2 15 जुलाई को दो पहर 2 बजकर 51 मिनट पर चांद के लिए टेक आउफ करेगा। इस्टरो के चेयर्मेन के सीवन ने बताया की चंद्रयान 2 लूनर क्राफ्ट नासा के एक पैसिव एक्स्पेरिमेंटल इंस्ट्रूमेंट को चांद पढ़ ले जाएगा। अमेर्की एजेंसिस मौजूल के जरिये धर्ती और चांद की दूरी को नापने का काम करेगी। आपको बता दे किस रो 2008 में चंद्रयान मिशन की सफल लॉंचिंग कर चुका है। हाल के साल में भारतनी अंतरिक्ष के शेत्र में लंबी उडान भरी है और दुनिया को अपनी ताकत का एहसास करवाया है। बीते मार्च में भारतनी अंतरिक्ष में लाइफ सेट लाइट को मार गिराया। अपने मिशन शक्ती किस काम्याबी के बाद भारत उन चुनिंदा देशों की श्रिणी में शामिल हो गया जनके पास मिसाइल को अंतरिक्ष मिमार गिराने की तक्नीक है। अब तक ये शमता अमेरिका, रूस और चीन के पास थी। अंतरिक्ष में भारत की सफलता के लिए प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने ज्याधियों के वैज्ञानिकों और अधिकारियों को बधाई दी। साथी उन्होंने मिशन शक्ती को लेकर देश के नाम संदेश भी दि कि अन्हों के उर सकती क्या करेंग आथ जया ज्याधियों को बदेश रेश्टी उन्होंने मिशने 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 फिर गड़ाभी जा रूसे हम में वाटेश्ट थी।